Hello viewers, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। Dilli Ke lazeez khane में हम आपका बहुत बहुत ज़्यादा वेलकम करते हैं। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Oreo Balls की रेसिपी। आज हम आपके लिए Oreo Chocolate Balls बनाएंगे और ये हम आपके लिए बिना बेक किए बनाएंगे, बिना गैस जलाए बनाएंगे। तो चलें दोस्तों इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखें, ये हमने दो पैकेट ओरियो बिस्किट्स लिए हैं। ये बहुत इजीली मिल जाते हैं, बच्चों को काफ़ी पसंद होते हैं। और ये देखिए, एक ग्राइंडर जार ले लेंगे और इसके अंदर हम ये बिस्किट डाल देंगे। तो आपने इसकी क्रीम नहीं निकालनी, सिर्फ आप बिस्किट्स को जार के अंदर डालिएगा और बिल्कुल इसे अच्छे से ग्राइंड कीजिएगा, बिल्कुल फ़ाइन एक पाउडर बना लीजिएगा। तो ये देखिए, ये हमने इसका एक पाउडर बना लिया है, आप देख सकते हैं। और अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो ये हम बिस्किट्स का जो पाउडर है वो इसके अंदर बाउल के अंदर हम ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये देखिए, ये हमने ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब हम इसके अंदर टू टेबल स्पून चॉकलेट सिरप डालेंगे। आप अपनी पसंद का कोई भी चॉकलेट सिरप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, इसको पहले आप अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। तो चॉकलेट सिरप डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करते हैं और फिर हम इसका एक डो बना लेंगे। तो ये देखें, हाथों की मदद से हम इसे इस तरह मिलाएंगे अच्छे से, जिससे ये एक डो की तरह बन जाएगा। ये देखें दोस्तों, ये एक डो की फॉर्म ले रहा है, आप देख सकते हैं। ये एक डो की तरह बन गया है, ये सिमट गया है बिल्कुल। तो अब हम इसकी बॉल्स बनाएंगे छोटी-छोटी। तो ये देखिए, आप जितनी छोटी बड़ी बनानी चाहें इसकी बॉल्स बना लीजिएगा। तो इस तरह देखिए, हम एक ही साइज़ की बॉल बना लेंगे। हाथों से इस तरह इसको गोल राउंड में घुमाएंगे हथेली के बीच में रख के, तो बहुत इजीली ये बन जाएंगी बॉल्स बिस्किट्स की। ये देखें, इस तरह हम सारी बॉल्स बनाकर रख लेंगे और बहुत ही जल्दी बन जाएंगी ये। सिर्फ दस मिनट लगेंगे आपको इस रेसिपी को बनाने में, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगी और बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। तो ये देखिए, इस तरह हम ये सारी बॉल्स बनाकर रख लेते हैं। ये देखें, तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने इसकी सारी बॉल्स बना ली हैं। और अब हम ये देखें, एक ये चॉकलेट कंपाउंड ले लेंगे। ये हमने डार्क चॉकलेट कंपाउंड ली है और इसके पहले हम इसको इस तरह इसके बिल्कुल छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे, इसको इस तरह काट लेंगे। तो ये देखिए, ये हमने सारे इसके पीसेस कर ली हैं। और अब हम इसके अंदर देखिए एक चम्मच हम ये बटर डाल देंगे। ये chocolate balls हम आपके लिए बिना गैस जलाए बनाएंगे। तो ये देखिए, ये हमने माइक्रोवेव में एक मिनट चॉकलेट को चला लिया था और ये मेल्ट हो गई है चॉकलेट अच्छे से। और अब हम एक एक बॉल्स करके इसके अंदर डालेंगे। और ये चॉकलेट सिरप जो हमारा रेडी हुआ है, हमने जो चॉकलेट को मेल्ट किया है उसको हम इस तरह कोट कर लेंगे। देखिए, इस तरह आप कोट कर लीजिएगा। अगर आपके पास डार्क कंपाउंड चॉकलेट ना हो तो आप कोई भी चॉकलेट ले सकते हैं, डेयरी मिल्क चॉकलेट भी ले सकते हैं आप। उसके अंदर कोट कर लीजिएगा उसे मेल्ट करने के बाद। ये देखें, इस तरह हम इसके अंदर अच्छे से कोट करेंगे सारी बॉल्स को। देखिए कितनी इजीली ये बन जाएंगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनेंगी। आप हमारी रेसिपी के साथ जाके ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। तो ये देखिए सारी बॉल्स को हम अच्छे से कोट कर लेंगे चॉकलेट के अंदर। तो ये देखिए ये सारी बॉल्स हमने अच्छे से कोट कर ली हैं, आप देख सकते हैं। और अब आप अपनी पसंद से इसको डेकोरेट कीजिए। ये देखिए ये कोकोनट का जो बुरादा होता है वो मैं इसके ऊपर इस तरह डाल रही हूँ। थोड़ा हम इसे डेकोरेट कर रहे हैं। आपके पास जो अवेलेबल हो आप उसे इसे डेकोरेट कीजिए या विदाउट डेकोरेट भी आप इसे खा सकते हैं। ये देखें दोस्तों, चॉकलेट को मैंने ग्रेटर से ग्रेट किया है और वो भी मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ, इसको अच्छे से डेकोरेट कर रही हूँ। तो आप अपनी पसंद से इसे डेकोरेट कीजिए, जैसा आपको अच्छा लगे आप उसे इसी तरह अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं। ये देखिए ये हम इसके ऊपर थोड़ी टूटी फूटी भी डाल देंगे जिससे ये और ज़्यादा अच्छी लगेंगी। तो देखा कितने कम टाइम में हमने आपके लिए ये ओरियो बिस्किट से इतनी अच्छी ये chocolate balls बनाई हैं। अब हम इसे 10 से 15 Minute के लिए फ्रिज के अंदर रख लेंगे। तो ये देखिए ये मैंने 15 Minute फ्रिज के अंदर रखा था जिससे ये अच्छे से सेट हो गई हैं, आप देख सकते हैं। तो ये Oreo Chocolate Balls दोस्तों रेडी हैं। आप इसे किसी भी त्यौहार पर बना सकते हैं, किसी भी फेस्टिवल पर बनाइए और जब भी आपका दिल चाहे सिर्फ 10 Minute में आप बना सकते हैं, बच्चों को भी खुश कर सकते हैं इसे बनाकर। और अगर आपको ये आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट्स करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा। और अगर प्लीज़ आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन दबा दीजिए, जिससे आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you for watching.